पानी के अंदर गाड़ी जाने के बाद बंद होने के मेनली दो कारण होते हैं। पहला कारण तो ये होता है कि पानी जो है आपका स्नॉर्कल के थ्रू में इंजन के अंदर चला जाएगा, मतलब एयर फिल्टर असेंबली के थ्रू में, थ्रोटल बॉडी के थ्रू में, इनटेक मैनिफोल्ड के थ्रू में इंजन के अंदर चला गया, फिर हाइड्रोलॉक हो जाता है, तब आपका इंजन बंद, गाड़ी बंद। आपने देखा होगा कि जो ऑफ रोड गाड़ियाँ होती हैं उन्होंने बड़े बड़े स्नॉर्कल लगाए होते हैं, बाहर में प्लास्टिक के कुछ एयर फिल्टर के साथ में कनेक्ट किया होता है, तो वो इसीलिए लगाए होते हैं ताकि पानी ना घुसे। दूसरा कारण ये होता है कि जो आपकी गाड़ी में जितने भी इलेक्ट्रिकल्स हैं इनके अंदर में अगर पानी चला जाता है तो पानी जाने के बाद में जो है वो आपकी गाड़ी बंद हो जाती है, कई बार शॉर्ट सर्किट हो जाता है, कुछ अलग अलग वजह है, क्योंकि पानी अंदर इंट्रूड कर जाएगा उसकी वजह से बंद होगी। दोनों ही केस में आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि गाड़ी आपकी जो है वो ज़बरदस्ती स्टार्ट करने की कोशिश नहीं करनी है, पहले देखिए कि पानी गया कहाँ है। हम प्रिकॉशंस ले सकते हैं कुछ, और उसमें से जो प्रिकॉशन पहला है वो ये है कि अपनी गाड़ी के जितने भी इलेक्ट्रिकल कपलर्स वगैरह हैं वहाँ पे हम उनको वाटरप्रूफ बनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो उसी मुहिम में मैं आपके लिए एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ आज। जो आज मैं आपको प्रोडक्ट दिखाने वाला हूँ वो एक्चुअल में सिलिकॉन Grease है। सिलिकॉन Grease मैं बोलूँ तो आपकी जो Dielectrick Grease हम बोल देते हैं, Dielectrick Grease ही मैं लेके आया हूँ। ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर नहीं है किसी भी एंगल से, ये प्रोडक्ट मैंने अमेजन से ही मंगवाया है और आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से आप कुछ हद तक आपके जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस हैं उसको वाटरप्रूफ कर सकते हैं, सो that की गाड़ी फालतू में बंद ना हो। तो ये अमेजन से मैंने प्रोडक्ट मंगाया है और आप अमेजन पे जाके अगर सर्च करेंगे Dielectrick Grease के नाम से तो आपको दो ही प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। एक जो होगा वो मैंने मंगवाया है 100 ग्राम का है, ये TetraClean कंपनी का है। तो फटाफट इसकी मैं अनबॉक्सिंग पहले आपको करके दिखा देता हूँ। इसके अंदर में एक छोटी सी डिब्बी आती है, उसी के अंदर में सिलिकॉन Grease रहती है। तो ये TetraClean का मैंने इसलिए मंगवाया है क्योंकि 100 ग्राम्स में था ये, और 100 ग्राम की बहुत ज़्यादा हो जाता है 100 ग्राम अगर आपको मैं बोलूँ तो आपकी 4-5 साल तक ये जो है वो ख़त्म नहीं होने वाली है। 100 ग्राम्स ऑफ आपकी सिलिकॉन Grease, ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। दूसरी एक और कंपनी है, वो 200 ग्राम का प्रोडक्ट है उनका, वो लगभग छः सौ रुपये प्राइस है, और इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो लगभग तीन सौ रुपये है। तो 100 ग्राम्स ही मैंने मंगवाया है, यही कारण है। आप दोनों में से जो चाहें वो खरीद सकते हैं। बेसिकली यही है कि सिलिकॉन Grease जो आपकी होती है या फिर Dielectrick Grease जो होती है उसको आपको जो यूज़ करना चाहिए। इसका एक फ़ायदा और ये है कि जैसे मैंने अभी आपको दिखाया, ये हाई टेम्परेचर Grease भी है, तो इसको आप अलग अलग जगह पे भी यूज़ कर सकते हैं। वो उनका यूज़ मैं आने वाली वीडियो में आपको दिखाऊंगा। बेसिकली मैं आपको दिखा दूं, जब आप इसको देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट कलरलेस होती है, ट्रांसपेरेंट टाइप की Grease रहती है। ये सिलिकॉन Grease इसको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये सिलिकॉन कंपाउंड बेस्ड होती है। और इसका <clears throat> Dielectrick जो हम बोल देते हैं, Dielectrick मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है, Dielectrick कुछ लोग ये समझ लेते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का अच्छे से ये पास होने देगी, बट ऐसा नहीं है। ये इंसुलेशन का काम करती है, ये बिल्कुल भी इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देती है अपने थ्रू में, प्रॉपर इंसुलेशन बनाती है जहां पे भी हम इसको लगाएंगे। मतलब इसका काम जो है वो इंसुलेशन करना होता है, ना कि इलेक्ट्रिसिटी को पास करना अच्छे से। काफ़ी वीडियोस बनी हैं, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनी हैं इन चीज़ों के ऊपर में भी। तो मेरी भी यही कोशिश है कि थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में बता पाऊँ कि इसको यूज़ करना कैसे है, कहाँ कहाँ करना है। तो इंजन में जहाँ पे भी आपके इलेक्ट्रिकल कपलर्स होते हैं, आपने देखा होगा पहले तो कंपनी से काफ़ी जगह में ऑलरेडी जो है वो Grease लग के आती है, यही वाली सिलिकॉन Grease जिसको हम बोल देते हैं, Dielectrick Grease। जैसे मैं आपको बताऊँ, ये मेरा वाटर मोटर जो है आपका वॉशर मोटर, उसका कपलर है, यहाँ पे देखेंगे येलो टाइप का सबस्टांस है, तो ये ऑलरेडी ग्रीस लगाई है यहाँ पे। यहाँ ब्लैक ब्लैक कलर का आप देखेंगे कुछ सबस्टांस चिपका है मेरे इंडिकेटर वाले कपलर के साथ में, इसके अंदर में भी यहाँ पे आपकी सिलिकॉन Grease प्रेजेंट है। तो कंपनी ने पहले से ही काफ़ी कोशिश की होती है, बहुत सारी जगह पे लगाया गया होता है, ऑलरेडी आपकी जो है सिलिकॉन Grease लगाई होती है, सो that कि यहाँ पे वाटर इंट्रूजन ना हो। दूसरा इस ग्रीस का फायदा ये भी होता है, ये ओवर हीटिंग होने से बचाती है आपके कपलर्स वगैरह को। आपने देखा होगा कि जो हेडलाइट्स वगैरह होती हैं उनमें कई बार जो है वो हीट उत्पन्न हो जाती है बहुत ज़्यादा, उसके बाद में भूरापन आ जाता है, तो ये ग्रीस उससे भी बचाती है आपकी, और क्योंकि कार्बन नहीं जमने देगी जितने भी आपके कपलर्स होंगे। तो अपने को करना क्या है, जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स हैं जो पानी में जा सकते हैं, मतलब वहाँ पे हल्का फुल्का पानी जा सकता है, जैसे हमारा अल्टरनेटर हो गया, साथ में ये मोटर होगी रेडिएटर फैन की, इसके जो कपलर होंगे, आपकी बैटरी होगी उस पर यूज़ कर सकते हैं, जितने भी आपके सेंसर्स हैं उनके कपलर्स पे आप यूज़ कर सकते हैं। मतलब मेरा कहने का ये है कि जितने भी आपको इलेक्ट्रिकल कनेक्शन यहाँ पे दिखते हैं, जैसे मेरा स्पीड सेंसर हो गया, यहाँ पे पानी जाने का बड़ा मतलब खतरा टाइप का रहता है, नीचे में रहता है। दूसरा आपका फॉग लैम्प्स हो गए, तो ये पूरे इंजन में जितने भी मेरे इलेक्ट्रिकल कपलर्स हैं उनके ऊपर में मैं इस ग्रीस का यूज़ करने वाला हूँ। साथ में ही बैटरी के ऊपर में भी आपको सिलिकॉन Grease ही यूज़ करनी चाहिए। हम वैसलीन वगैरह यूज़ कर लेते हैं, वो ये अच्छी चीज़ है, बट वैसलीन क्या है कि टाइम बीइंग वो टेम्परेचर में कॉन्टैक्ट आने के बाद में वो आपकी उड़ जाती है, मतलब कहने का मेरा पिघल जाती है वो। अब ये जितने भी कपलर्स हैं यहाँ पे मैं इनको निकाल रहा हूँ बाहर में, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जितने भी हैं मेरे। अभी मैंने जो है अपना फॉग लैम्प्स की वायरिंग और साथ में आपका रेडिएटर फैन का वायर निकाला है, ये साथ में मेरे थर्मोस्टेट के पास में जो मेरा टेम्परेचर स्विच जिसको हम एक किस्म से बोल देते हैं <laughs> वो निकाला है मैंने कपलर उसका। तो उसके बाद में ये स्पीड सेंसर का कपलर निकाला है। तो जितने भी मेरे सेंसर्स वगैरह हैं, जितने भी कपलर्स मेरे को यहाँ पे दिख रहे हैं, उनके ऊपर मैं ग्रीस लगाऊंगा। अब इसको लगाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि Dielectrick Grease है, करंट को पास नहीं होने देती, यहाँ पे आपको ये जरूर ध्यान रखना है। तो पहला तरीका ये है कि कुछ लोग रिकमेंड करते हैं और बहुत अच्छी चीज़ है कि जो भी कपलर है उसके साइड साइड में इसको लगाया जाए, क्योंकि इसका बेसिक काम यही है कि वाटर का इंट्रूजन जो है वो आपकी वायरिंग के साथ में इसको नहीं होने देना है। एक सील टाइप की इसको क्रिएट करनी है चारों तरफ में आपके कपलर के ऊपर में, सो that कि पानी वहां पे जा ना जा पाए, कार्बन के साथ में मतलब कार्बन ना जमा हो वहां पे, बिना मतलब का धूल मिट्टी अंदर में ना जाए, ऑक्सीडेशन बेसिकली ना हो। तो ये हेडलाइट के कपलर के ऊपर में मैंने कुछ इस तरह से लगाया है, आप इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। बट मैं जब आपको बताऊं कि मान लीजिए कि आपने देखा भी था पहले, आप अपने गाड़ी में कपलर वगैरह निकाल पे भी निकाल के भी देखेंगे तब भी आपको वहाँ पे ग्रीस अंदर में मिलेगी उनके। तो अगर आप अंदर में भी लगा देते हैं इस ग्रीस को तब भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, वो अच्छा ही काम करने वाली है, क्योंकि जो मेटल है अंदर, मेटल के साथ में मेटल का कॉन्टैक्ट हो जाएगा कपलर का और आपके कनेक्शंस एकदम सही रहेंगे। बेसिकली क्या है, बाहर में आप देखेंगे कि मैं यहाँ पे ग्रीस लगा रहा हूँ, जो वायर है मेरी वायर के पीछे में भी लगा रहा हूँ और कपलर के ऊपर में भी लगा रहा हूँ। अब यहाँ पे पानी का कॉन्टैक्ट बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, ना तो धूल मिट्टी का। बैटरी के ऊपर में भी इस ग्रीस का ही आपको यूज़ करना चाहिए।
जहाँ तक पॉसिबल हो सके, क्योंकि पेट्रोलियम जेली जो आपकी होती है, जो वैसलीन होती है, वो पिघलने के बाद में मतलब वो खत्म हो जाता है, यहाँ पे सिलसिला उसका खत्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है। तो इस ग्रीस की एक फ़ायदा ये होता है, हाई टेम्परेचर सहन कर सकती है ये, और ये इस तरह का ही रहता है, जेल टाइप का सब्सटेंस ही रहता है। तो ये मतलब आपका लंबे टाइम तक ये चलती है, और इसकी प्रॉपर्टी सबसे अच्छी ये होती है क्योंकि पेट्रोलियम जेली जो आपकी होती है उसमें से करंट पास कर सकता है, बट आपका जो ये है सिलिकॉन ग्रीस है, इसमें से करंट पास नहीं करता, तो ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा। अब जब से मैं ग्रीस लगा रहा हूँ, वायर के पीछे में भी लगा रहा हूँ, कपलर के अंदर में भी लगा रहा हूँ, इस तरह से आप बिल्कुल बेझिझक यूज़ कर सकते हैं। कपलर के अंदर में लगा के बहुत बढ़िया सील टाइट जो है कनेक्शन हमारा हो जाता है, पानी जाने की अंदर में गुंजाइश एकदम ख़त्म हो जाती है। इससे फ़ायदा अपने को ये होगा कि कुछ हद तक, पहली चीज़ तो ये है कि गाड़ी पानी में अपनी जाएगी, या फिर हम धुलते भी हैं अगर कई बार गाड़ी को, तो धुलने के टाइम पे भी आपने देखा होगा कई बार मिसिंग करती है या फिर स्टार्ट नहीं होती है, तो उस केस में भी ये फ़ायदेमंद होगी क्योंकि पानी का इंट्रूजन हमारे इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस में होगा ही नहीं। तो ये कुल मिला के बहुत फ़ायदा का सौदा है, तीन सौ रुपये की चीज़ है, ज़्यादा महंगी नहीं है। आप लोकल मार्केट में जाएँ तब भी आप इसको ले सकते हैं, हो सकता है आपको सस्ती भी मिल जाए। तो जितने भी मेरे इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस थे ऑलमोस्ट मैंने सब पे लगा दिया है। और हेडलाइट्स जो है मेरी, वो रियल में मुझे दुआएं देने वाली हैं, क्योंकि हेडलाइट के ऊपर में बिल्कुल भी यहाँ पे कोई भी कनेक्शन में कार्बन वगैरह नहीं जमेगा, मेरे बल्ब ज़्यादा देर तक चलेंगे, बैटरी जो है मेरी एकदम फर्स्ट क्लास रहेगी, कोई कार्बन नहीं आएगा। सेंसर्स के ऊपर में अगर मैं पानी स्प्रे भी करूं तब भी कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है। तो ये आजमाया हुआ है मेरा तरीका, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि प्रिकॉशंस बोलते हैं ना, prevention is better than cure. तो प्रिकॉशंस लेना अपने लिए ज़रूरी होती है। पूरे इंजन को अभी जैसे मैंने थ्रोटल बॉडी के ऊपर में भी लगाया है, कोई सेंसर कोई कपलर मैंने नहीं छोड़ा है। इवन आपकी जो अंदर में ब्लोअर मोटर होती है या बाकी कपलर्स होते हैं उसमें भी आप लगा सकते हैं। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।